नमस्कार दोस्तों, कुछ महीने पहले केरला से एक ट्रांसजेंडर कपल का प्रेगनेंसी फोटोशूट काफी वायरल हुआ था। इन्होंने अपना इंस्टाग्राम अकाउंट में फोटोज अपलोड किए थे और काफी पॉजिटिव रिस्पॉन्स भी मिले थे। अब जाके डिलीवरी हुआ है दोस्तों, बेबी का जेंडर क्या है इन्होंने अभी तक रिवील नहीं किया है। Arguably they are the first trans couple in India who are blessed with a baby. इनका नाम है Zahad and Ziya, conservative Muslim community से बिलोंग करने वाले इंडिविजुअल्स हैं। इन्होंने ट्रेडिशनल जेंडर स्टीरियोटाइपिक मेंटालिटी को तोड़ डाला। अब इसमें से जहद जो है, he is a trans man. Trans man का मतलब क्या होता है? By birth Zahad was a female, फिर ऑपरेशन कराया, हार्मोनल थेरापी कराया और now he is a trans man. अब देखिए दोस्तों, जैसे इनके प्रेगनेंसी फोटोशूट्स के फोटोज इंस्टाग्राम अकाउंट में अपलोड हुए थे, तब से ये कपल काफी वायरल है। ऐसा कोई न्यूज़पेपर नहीं है, न्यूज़ चैनल्स नहीं है जो इनके बारे में आर्टिकल नहीं लिखा हो। अब आप में से कई लोग सोच रहे होंगे, Zahad who is a trans man, वो प्रेग्नेंट कैसे हुआ, बेबी को कैरी कैसे किया। देखिए, मैंने आपको पहले ही बोला था कि Zahad was a female at birth. उन्होंने ऑपरेशन तो कराया but uterus and associated organs को रिमूव नहीं किया था, जिस वजह से प्रेगनेंसी पॉसिबल हुआ। तो सबसे पहले आपको समझना है, जेंडर एंड बायोलॉजिकल सेक्स जो है दोनों दो डिफरेंट एस्पेक्ट्स है। जेंडर ये नहीं डिटरमिन कर पाएगा who can become pregnant and who can not. Doctors के हिसाब से anyone who has a uterus and ovaries could become pregnant and give birth. केवल यूट्रस एंड ओवरीज होने की जरूरत है, कोई भी प्रेग्नेंट हो सकता है, एक बच्चे को जन्म भी दे सकता है। तो इसका मतलब यह है, अगर एक मैन के पास यूट्रस एंड ओवरीज है तो वो प्रेग्नेंट हो सकता है। पर देखिए दोस्तों, आपको पता है नॉर्मल कोर्स में it is not possible. Only वो केसेस में पॉसिबल है जहां पे वो मैन एक ट्रांस मैन है, जैसे कि ज़ाहद का केस में मैंने बोला। पर देखिए दोस्तों, मैं आपको बताऊं, रॉबर्ट विंस्टन करके एक डॉक्टर है who is an expert in in vitro fertilization. In vitro fertilization का मतलब क्या होता है? देखिए, नॉर्मली फर्टिलाइजेशन कहाँ होता है? इनसाइड बॉडी होता है, ये बात आपको मालूम है। जब फर्टिलाइजेशन बॉडी के बाहर होगा उसे इन विट्रो फर्टिलाइजेशन बोलते हैं। जैसे कि देखिए दोस्तों, sperm cell and egg cell को एक टेस्ट ट्यूब में डाल के फ्यूज करवाएंगे, फिर जब वो एम्ब्रियो बन जाएंगे यूट्रस के अंदर इंप्लांट करेंगे, ठीक है, इसे इन विट्रो फर्टिलाइजेशन बोलते हैं। तो रॉबर्ट विंस्टन का कहना यह है, male pregnancy would certainly be possible by having an embryo implanted in a man's abdomen. आप देखिए, इन विट्रो फर्टिलाइजेशन के बाद एम्ब्रियो को नॉर्मल कोर्स में यूट्रस के अंदर इंप्लांट करना है, बट मैन के पास यूट्रस तो नहीं है ना। तो रॉबर्ट विंस्टन साहब का कहना यह है, मैन का जो एब्डोमेन पार्ट है उधर इंप्लांट करेंगे और प्लूजेंडा को अटैच करना पड़ेगा। प्लूजेंडा क्या होता है दोस्तों? आपने बेसिक बायोलॉजी में पढ़ा होगा, यूट्रस के अंदर एक ऑर्गन है दोस्तों जो फीटस को नरिशमेंट प्रोवाइड करते हैं, फीटस को मेंटेन करने में मदद करने वाला एक इंटरनल ऑर्गन है प्लूजेंडा। तो प्लूजेंडा को अटैच करना पड़ेगा कहां पे? बाउल रीजियन में।
तो अभी के हिसाब से एक बात क्लियर है, अगर यूट्रस एंड ओवरीज प्रेजेंट नहीं है तो pregnancy is not possible. Now one more point, 2014 में एक रिपोर्ट आया था that describes one case in which a person with a phalloplasty or metoidioplasty carried a pregnancy. अब आप पूछोगे फैलोप्लास्टी एंड मेटेडियोप्लास्टी क्या होता है? दोनों सर्जिकल प्रोसीजर्स है दोस्तों which can construct a penis. देखिए, अगर एक वुमन वो मैन बनना चाहती है, बेसिकली एक ट्रांस मैन बनना चाहते हैं, जैसे कि जाहिद का केस में हुआ था, तो वो सर्जिकल प्रोसीजर्स जो होता है ना दोस्तों, एक तो देखिए सर्जिकल प्रोसीजर होता है, दूसरा हार्मोन थेरापी वगैरह होता है, ठीक है। वो जो हार्मोन थेरापी हो वो लाइफ लॉन्ग रहते हैं, ऐसे मैंने सुना है, ऐसा नहीं कि कुछ टाइम के लिए लिया फिर बंद किया, लाइफ लॉन्ग मेडिकेशंस वगैरह लेना पड़ेगा एक ट्रांस मैन को या फिर ट्रांस वुमेन को, ठीक है। तो फैलोप्लास्टी एंड मेटेडियोप्लास्टी जो होता है वो ऐसे सर्जरीज है जिसमें एक पीनस को कंस्ट्रक्ट करते हैं। देखिए, जब एक वुमन मैन बनती है तो ऑब्वियस सी बात है एक पीनस कंस्ट्रक्ट करना पड़ेगा। तो इसके लिए डॉक्टर्स क्या करते हैं, स्किन ग्राफ्टिंग के थ्रू पीनस कंस्ट्रक्ट करते हैं, उसे फैलोप्लास्टी या मेटेडियोप्लास्टी बोलते हैं, ठीक है। तो ऐसे ट्रांसमैन जिनका यूट्रस एंड ओवरीज रिमूव नहीं है, उनमें प्रेगनेंसी पॉसिबल है ना, पर एक प्रॉब्लम है, नॉर्मल सेक्सुअल इंटरकोर्स तो नहीं हो सकता क्योंकि जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स है उसे रिमूव किया है या फिर चेंज किया है। तो ऐसे केसेस में एक ट्रांस मैन को Pregnant होने के लिए तीन प्रोसीजर्स है। One is artificial insemination, second is in vitro fertilization जिसे आईएफएफ भी बोलते हैं, and third is gamete intrafallopian transfer. अब ये तीनों क्या है, क्या प्रोसेस है, मैं आपको बता। आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन मतलब it is a fertility treatment method used to deliver sperm directly to the cervix और uterus in the hopes of getting pregnant. Basically इधर सेक्सुअल इंटरकोर्स नहीं होगा, स्पर्म जो है डायरेक्टली सर्विक्स में या फिर यूट्रस में इंजेक्ट करेंगे। फॉर एग्जाम्पल दोस्तों देखिए, जिनके घर में गाय वगैरह है उनका आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन होता है ना। अगला है इन विट्रो फर्टिलाइजेशन। ये क्या है मैंने आपको पहले ही बता दिया। इसमें क्या होता है दोस्तों, जो फर्टिलाइजेशन है बॉडी के बाहर होता है, बेसिकली एक टेस्ट ट्यूब में होता है। इसके बाद एम्ब्रियो को इंप्लांट किया जाता है यूट्रस में। And finally gamete intrafallopian transfer. ये क्या होता है दोस्तों, it is a three step procedure that involves removing the eggs, combining them with sperm and immediately placing them in the fallopian tubes where egg is fertilized. देखिए नॉर्मल कोर्स में फर्टिलाइजेशन होता है दोस्तों फैलोपियन ट्यूब में। फैलोपियन ट्यूब कौन सा है दोस्तों, इधर आपको यूट्रस दिख रहा है, इधर आपको ओवरी दिख रहा है। ये जो ट्यूब है दोस्तों इसे फैलोपियन ट्यूब बोलते हैं, जहां से ओवरी से एग्स यूट्रस तक पहुंचते हैं। Basically fallopian tube is a channel, ठीक है, और फैलोपियन ट्यूब में ही फर्टिलाइजेशन होता है दोस्तों। तो गैमेट इंट्राफैलोपियन ट्रांसफर में क्या होता है, सबसे पहले एग्स को रिमूव करते हैं, फिर वो एग्स को स्पर्म के साथ कंबाइन करते हैं, फिर उसे फैलोपियन ट्यूब्स में प्लेस करते हैं जहां पे एग्स का फर्टिलाइजेशन होगा।
तो I hope आपको समझ में आ गया एक Transman का Pregnant होने का तीन प्रोसीजर। तो दोस्तों that's it. देखिए ज़हद जो है एक ट्रांजिशन स्टेज में था, इनका कंप्लीट ट्रांजिशन अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, उसी बीच में ये Pregnant होने का डिसीजन लिया था। तो ज़हद ने बोला है डिलीवरी के एक साल के बाद फिर से ट्रांजिशन प्रोसेस को कंटिन्यू करेंगे। तो दोस्तों that's it. I hope ये वीडियो इंस्पायरिंग एंड इंफॉर्मेटिव लगा होगा आपके लिए। Thank you for watching, bye bye, have a nice.